बिहार के 11 जिलों में दिल्ली और जम्मू से भी अधिक ठंड है धरमसाला और कुलू का तापमान इन जिलों से अधिक दर्ज किया गया है पट नाच्छा प्रापश्चिन चमपारन मुझभफरपूर और भागलपूर समेत ये एक ग्यार्य जिले हैं वहीं भागलपूर जिले में भी भीसन ठंड वसीत लहर का दवर सुक्रवार को भी जारी रहा दो पहर में कम धूप निकली साम ढलते ही एक और फिर से ठंडी हवाएं चलने लगी सुबह के समय सहर में घना को राच्छाया रहा मौसम विभाग के अनुसार मकर संक्रांती तक दो पहर में धूप निकलने से लोगों को रहात मिलेगी तेरे जन्वरी की दो पहर जिली का अधिक्तम तापमान 16.6 डिगरी वा सुबह के समय नियुनतन तापमान 16.2 डिगरी रिकॉर्ड किया गया इसका एमेट वेदर के अनुसार लद्दाक, जमुकस्मीर, हिमाशल प्रदीश और उत्राखन में भारी हिमपात के कारण पुर्व बिहार में घना कोरा चाया रहेगा इसका मुक्षी कारण हावा में नमी की मातरा 100% के कडिव रहना है मौसम विबाग के नुसार पश्चमी विक्छोब के असर से उत्तर पश्चमी भारत वह हिमालेयन छेत्र में बादल छटने के बार ठंड का असर फिर से बढ़ेगा बादल छटते ही पच्छिया हावाए निर्बाद रूप से चलने लगेगी जिसके बाद देश के मैदाने हिस्से में ठंड बढ़ने की संभावना है इसके असर से बिहार में इस सप्ता तक सीत लहर का दोर जारी रहेगा बी ए यू के पियार वे डॉक्टर रमेश कुमार सर्मा के मताविक बिहार में 14-18 जनबरी के बीच अधिकतम तापमान 16-19 डिग्री सेल्सियस जबकि नियूनतम तापमान 16-70 डिग्री सेल्सियस के बीच रहने की संभावना जताई गई है इस बीच भागलपूर में पश्चमी हावा चलने की संभावना है